कुंडली में ग्रहों की कैसी स्थिती देवदोश की वजह बनती है देवदोश लगने पर हमें कौन-कौन सी मुसीवतों और मुश्खिलों का सामना करना पड़ सकता है आईए चानते हैं पंडीची देवदोश लगता कैसे है और अगर लग भी गया है तो किस तरह के चैलेंजिस लाइफ में बढ़ जाते हैं कैसे हम पहचाने देखो पहली बात तो यह बताऊंगा कि जब आदमी का जन्म होता है तो उसी समय के ग्रह के अंसार उसके कुंडली बन जाती है तो ग्र प्रफवी रहेगा अगर हर समय को दोस्प्रफवी रहे तो मनुष्य का जीवन तो नर्क हो जाएगा और ऐसा होता विया वहा भी नहीं देखा गया है कि कोई जिंदगी भर उससे परिषान है उसके परिषाणी का समय होता है जो ग्रह दोस्ज दे रहा है जब वो दसा महादसा अंतर्दसा में नहीं आएगा तब उसका प्राकट ये नहीं होगा वो दोस होते हुए भी ब्यक्ति निर्दोस रहेगा जब उसकी महादसा आएगी जब उसकी अंतर्दसा आएगी जब उसकी प्रत्यंतर्दसा आएगी तभी ये घटना घटेगी जैसे ज्योतिस का एक नियम है लगने सनवकर मगते ससांकह सुक्रेक्षितेवा यदि बंद भोगता इसे लगन में सनी हो लगन में सनी हो दसंभाव में चंद्रमा हो और सुक्र से देखा जाता हो मानि सुक्र चवथे भाव में हो तो देखा जाता हो, तो ऐसा आदमी जेल जाता है, तो अगर ऐसा किसी के कुंदली में योग है, तो क्या कहोगे आपको बच्पन से बुढ़ापे तक जेल में ही रहेगा, ऐसा तो नहीं न, लेकिन हाँ, जब सुक्रसनी और चंद्रमा इन तीनों का कहीं से मेल बनेगा, दसा महादसा अंतरदसा में, तो उस समय वो जेल जाएगा, पक्का, अगर जेल न भी गया, तो ठाने से ही उसकी बिल होगी, लेकिन थोड़ी सी गिरफतारी की तलवार उसके उपर लटकेगी, लेकिन अब ये कह देना कि नहीं, ये तो योग है, बंधन योग है, जिन्दकी भर बंधन रहेगा, ये आप कहते हैं ग्रहों की चाल बदलती रहती है, ग्रहों की दसा बदलती रहती है, इसलिए जोतिस सास्त्र जो है, ये फली जोतिस सास्त्र, देशकाल परिस्थिती के अंसार इसका फला देश करना चाली, समुद्दर से भी कुछ ज्यादा समझ लो, ध्यान नहीं दिया तो आप उपहास के पात्र होंगे जैसे उदाहरण के लिए अगर हिंदुस्तान में कोई लड़का पैदा हुआ उसके लगन में सनी है तो उसका रंग सामला होगा लेकिन अगर इंगलाइन में कोई लड़का पैदा हुआ उसके लगन में सनी है तो क्या हो काला होगा क्या होसामला होगा नहीं होगा सीधी सीधी एक Lain की बात है नहीं होगा कि बंगाल में कोई पैदा हुआ उत्तर प्राद्रेस्ट में कोय पैदा हुआ और उसके कुंडली में मंगल ग्रह है तूर पांच फूट-4 इंचिका होगा लेकिन अगर हरीड़ेना में पैदा हुआ है तो उसके लंबाई मंगल के रहते हुए भी पांच पीट आठी निच हो जाएगी तो देश काल और परिस्थिती यह सब भी मैटर करता है इसलिए एक सुयोगी जोंतसी को चाहिए कि वो देश काल परिस्थितियों का मुल्यांकन करके तब किसी फला देश को कर जैसे जोति सास्त्र में पहले कहा गया है नव वर्स की आयू में विवा होगा साथ वर्स की आयू में विवा होगा 11 वर्स की आयू में विवा होगा तेरा वर्स की आयू में विवा होगा वह बात अगर आज आप कहेंगे तब आप तो उपहास के पात्र हो जाएंगे 11 बच लेकिन आज आप देशकाल परिस्थिती को ध्यान में रखते हुए उसके अनुरूप अगर आप अपने अनुभाव जन्य फलादेश करेंगे तो उससे आपका मतलब की यस बढ़ेगा और सामने वाले को भी फायदा होगा तो कहने का आसर यह है कि मैं यह कहना चाहता हूँ कि देखिए जिन लोगों की कुंदली में ब्रिहस्पती नीच रासी का है या सूर्य नीच रासी का है मकर रासी में ब्रिहस्पती हो और सूर्य नीच रासी में हो जिन लोगों की कुंदली में ये दोनों ही ग्रह पापक ग्रहों के प्रभाव में हूँ, तो ऐसे लोगों को देवदोस लगता है, देवदोस का बुरा प्रभाव सबसे पहले संतान पर पड़ता है, ऐसा माना जाता है कि देवदोस का बुरा प्रभाव तीसरी पीडी तक देव दोस के प्रभाव के कारण कारोबार और नोकरी में संकट आता है, देव दोस के कारण कुछ लोग अपनी सिहत को लेकर हमेशा परिसान रहते हैं, देव दोस का तो तक्षन भी प्रभाव देखा गया है, मैं आपको एक सत तिघट्ला बटा रहा हूं, मतलब एक सोने चांदी के जोहरी ने एक आदमी से सोने की दुरगाजी की मूर्थी खरी दी, अब उस ने चाहाए मूर्थी चुरा कर बेची हो, चाहाए वो अपनी मूर्थी बेची हो, अब उसका मालिक तो वो जाने, लेकिन मूर्ती 100-500 ग्राम सोने की थी और सिंह पर सवार दुर्गाजी की मूर्ती थी सुनडकार ने सोचा, दुकानदार ने सोचा कि भईया कहीं ये चोरी की न हो मैं फंस न जाओं इसलिए तुरंत ले जाकर उसने सोने को गलाना सुरू कर दिया और जो ही गलाना सुरू किया उस लड़के को सिंह की दहार सुनाई पड़ी जोर जोर से चिलाने लगा कर इस सेर दहार रहा है, सेर दहार रहा है घर के लोग भाग के गए और वो बेहो सोता चला जा रहा है उसको हास्पिटल लेके गए, तीन घंटे में वो मृत्तू को प्राप्त हो गया और उसके बाद उसके घर में तीन-तीन एक साल के अंदर तीन अकाल मृत्तू हुई तो कहने का मतलब जिसे प्रानपरतिष्ठित मूर्ति को आप तोड़ रहे हैं, गला रहे हैं उसको नश्ट भ्रष्ट कर रहे हैं, तो इसका पाप तक्षन आपको दुखी करेगा इसलिए बहुत सोज बूज करके जीवन जीने की जिरुरत होती है ऐसा नहीं कि आप अहंकार कि अरे इससे कुछ नहीं होता है होता तो तब होता है जब आपको पता लगेगा, जब मतलब की रोने के लिए आशू भी कम पढ़ जाएंगे इसलिए हर समय भगवान से डरना चाहिए हर समय इस्वरी सत्ता से डरना चाहिए हर समय इस्वरी सत्ता से भय होना चाहिए भगवान का डर कभी मन से खतम नहीं होना चाहिए ये बात अलग है कि गीता में भगवान ने लिखा है कि मेरी दो प्रकार की स्रिष्टी है एक दैवी संपदा की एक आशूरी संपदा की दैवी संपदा की स्रिष्टी में भगवान कहते हैं गीता के सोलें अद्धाय का ये तीन इसलोक है अभयम सत्व संसुध्धी ज्यान योग ववश्थिती दानह दमस्य यग्यस्य स्वाध्याय तप आर्जवं अहिंसा सत्यमा क्रोध चांत पैसु नमेवच दया भूते सोलो इस लोक का पहला ही अच्छर है अभयम, अभयम मतलब जो किसी प्रकार के भय से युक्त न हो, लेकिन दो चीज का भय हर आदमी को होना चाहिए, एक समाज का भय और एक भगवान का भय, ये काम करने पर समाज क्या कहेगा? और ये काम करने पर भगवान क्या सोचेंगे? ये दो बातों का भय अवस्य होना चाहिए, अगर भय नहीं होना चाहिए, तो मृत्तु का भय नहीं होना चाहिए, भय नहीं होना चाहिए, तो गरीबी का भय नहीं होना चाहिए, भय नहीं होना चाहिए, मान अपमान का नहीं करते रहे लेकिन प्रभू को सर्वोपरी मान करके समाज को सर्वोपरी मान करके तब आप अगर जीवन जीएंगे तो सचमुच में ये जीवन आपका साथ्टिक होगा जैमाबिन दिवासमित